आखिर जब प्लेम स्टील शीट को रोल करके इस बैरल को बनाया जाता है फिर बाद में ये उभरा हुआ निशान बनाने की क्या जरूरत है? कई लोगों का कहना है कि इस से बैरल को लुरका के कही ले जाने में आसानी होती है जबकि प्लास्टिक के बैरल पर तो ये निशान होता ही नहीं दर असल दोस्तों स्टील ड्रम बनाने के बाद ये निशान इसलिए डाले जाते है ताकि इसके अंदर जब कोई पदार्थ या क केमिकल भरते हैं तब गैस बनने की संभावना ज्यादा रहती है और गैस ज्यादा होने की स्थिती बैरल का यही डिजाइन उसे फटने से बचाता है क्योंकि यही एक्स्ट्रा मैटीरियल सीधा होके एक्स्पिंशन को एज़स्ट कर लेता है